नमस्कार, टारगेट विद आलोक के 8 PM News Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ विवेक मिश्रा। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक नज़र डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। 2020 के पुलित्जर पुरस्कार विजेताओं का ऐलान, न्यूयॉर्क टाइम्स को मिला सर्वाधिक तीन अवार्ड, तीन भारतीय सहित अन्य समाचार संगठन भी शामिल रहे सूची में। डीआरडीओ ने विकसित किया यूवी ब्लास्टर, बड़े क्षेत्रों को सैनिटाइज करने में होगी सुविधा। आईआईजी ने विकसित किया one dimensional fluid simulation code, physics of plasmas पत्रिका में प्रकाशित हुआ शोध। अजरबैजान में आयोजित हुआ नैम का आभासी सम्मेलन, पीएम मोदी पहली बार शामिल। तो चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं। साल 2020 के लिए पुलित्जर पुरस्कार विजेताओं के नाम के ऐलान की योजना बीते माह कोरोना वायरस के मद्देनज़र स्थगित कर दिया गया था, क्योंकि उस वक्त ज़्यादातर पत्रकार महामारी की रिपोर्टिंग में व्यस्त थे। आपको बता दें कि यह पुरस्कार वितरण समारोह 20 अप्रैल को आयोजित होना था। कोरोना महामारी के बीच इस साल के पुलित्जर पुरस्कार विजेताओं का ऐलान 4 मई को किया गया। ऐलान के अनुसार द न्यूयॉर्क टाइम्स ने सबसे अधिक तीन पुरस्कार जीते। समाचार एजेंसी एएफपी यानी एजेंस फ्रांस प्रेस के मुताबिक New York Times, Anchorage Daily News और प्रो पब्लिका को पुरस्कार से सम्मानित किया गया। चार मई को यह पुरस्कार उन समाचार संगठनों को प्रदान किए जाने की घोषणा की गई जिन्होंने भ्रष्टाचार, कानून प्रवर्तन और अमेरिका में नस्लवाद जैसे मुद्दों को उजागर किया। इन तीनों समाचार संगठनों को भी इन्हीं मुद्दों पर रिपोर्टिंग के लिए पुरस्कार प्राप्त हुआ है। पुरस्कार बोर्ड के प्रशासन डॉन कैनेडी ने न्यूयॉर्क के कोलंबिया विश्वविद्यालय में किसी समारोह की बजाय यूट्यूब पर लाइव स्ट्रीम के जरिए विजेताओं की घोषणा की। न्यूयॉर्क टाइम्स की झोली में जहां सबसे अधिक तीन, वहीं द न्यूयॉर्कर को दो और प्रोपब्लिका को एक अवार्ड मिला। अलास्का में यौन हिंसा की पड़ताल करती इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्टिंग के लिए एंकरेज डेली न्यूज़ और प्रोपब्लिका को संयुक्त रूप से पब्लिक सर्विस श्रेणी का अवार्ड मिला। इसके अलावा the Washington Post, Associated Press, the Los Angeles Times, फिलिस्तीन हेराल्ड को भी अलग अलग खबरों के लिए पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। रायटर्स ने हांगकांग के विरोध प्रदर्शन की तस्वीरों के लिए ब्रेकिंग न्यूज फोटोग्राफी पुरस्कार जीता। कश्मीर घाटी की स्थिति से जुड़ी तस्वीरों को उजागर करने के लिए एसोसिएटेड प्रेस से जुड़े तीन भारतीय फोटोग्राफर्स को भी फीचर फोटोग्राफी कैटेगरी में अवार्ड मिला। मुख्तार खान, यासिन डार और चन्नी आनंद ने बीते साल अगस्त में अनुच्छेद 370 के अधिकांश प्रावधानों के हटाए जाने के बाद क्षेत्र में बंद के दौरान सराहनीय फोटोग्राफी की थी।
गौरतलब है कि 1917 में शुरू पुलित्जर पुरस्कार अमेरिका का एक प्रमुख पुरस्कार है, जो समाचार पत्रों की पत्रकारिता, साहित्य और संगीत रचना के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। साल 2019 का यह पुरस्कार न्यूयॉर्क टाइम्स और वॉल स्ट्रीट जर्नल को अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनके परिवार से संबंधित जानकारियाँ सामने लाने के लिए दिया गया। हाल ही में कोरोना वायरस के अधिक संक्रमण वाले क्षेत्रों में तत्काल और रसायन मुक्त कीटाणुशोध यानी डिसइंफेक्शन के लिए रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन या defence research and development organisation यानी डीआरडीओ ने यूवी ब्लास्टर नाम का एक यूवी डिसइंफेक्शन टावर विकसित किया है। यूवी ब्लास्टर एक अल्ट्रावायलेट आधारित क्षेत्र सैनिटाइजर है, जिसे डीआरडीओ की दिल्ली स्थित प्रतिष्ठित प्रयोगशाला laser science and technology centre यानी लास्टिक द्वारा विकसित किया गया है। इस उपकरण में 360 डिग्री प्रकाश के लिए दो सौ चौवन एल वेवलेंथ पर छह लैंप हैं। इनमें प्रत्येक लैंप तिरालीस यूवीसी पावर की क्षमता वाला है। यह उपकरण 12 गुणे बारह फुट आकार के कमरे को कीटाणु मुक्त करने के लिए तकरीबन 10 मिनट और 400 वर्ग फुट कमरे को कीटाणु मुक्त करने के लिए इसे 30 मिनट आवश्यक होता है। इसकी खास बात यह है कि अचानक कमरा खुलने या मानवीय दखल पर यह सैनिटाइजर खुद ब खुद बंद हो जाता है। इसका प्रयोग प्रयोगशालाओं, कार्यालयों में लगे इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों इत्यादि को कीटाणुमुक्त करने के लिए और अधिक भीड़-भाड़ वाली जगहों जैसे हवाई अड्डों, शॉपिंग मॉल, मेट्रो, होटलों में किया जाएगा। यूवी आधारित इस क्षेत्र सैनिटाइजर को वाईफाई के माध्यम से लैपटॉप या मोबाइल से दूरस्थ परिचालन यानी रिमोट ऑपरेशन के द्वारा प्रयोग किया जा सकता है। हालिया दिनों में डीआरडीओ ने कोविड 19 से लड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में रक्षा विज्ञान संगठन या डिफेंस साइंस ऑर्गेनाइजेशन यानी डीएसओ के साथ भारतीय सेना के तकनीकी विकास प्रतिष्ठान या टेक्निकल डेवलपमेंट इस्टेब्लिशमेंट यानी टीडीई और तकनीकी विकास एवं उत्पादन निदेशालय या directorate of technical development and production DTDP के संयोजन के माध्यम से किया गया था। रक्षा मंत्रालय के अधीन कार्यरत इस संगठन का मुख्यालय नई दिल्ली में है। वर्तमान में डीआरडीओ के chairperson doctor G Satish Reddy हैं। इसका ध्येय वाक्य बलस्य मूलम विज्ञानम यानी strength's origin is in science है।
वैसे तो डीआरडीओ रक्षा प्रणालियों के डिज़ाइन एवं विकास के साथ तीनों रक्षा सेवाओं की आवश्यकताओं के अनुसार विश्व स्तर की हथियार प्रणाली एवं उपकरणों के उत्पादन में आत्मनिर्भरता बढ़ाने की दिशा में कार्य करता है, परंतु कोरोना महामारी के दौरान डीआरडीओ वेंटिलेटर, पीपीई यानी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट किट, बड़े क्षेत्रों को सैनिटाइज करने के उपाय और कोविड 19 परीक्षण के नमूनों को एकत्रित करने के लिए कियोस्क आदि के क्षेत्र में भी महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। डीआरडीओ ने एक mobile virology research and diagnostics MVRLL का विकास किया, जो कोरोना वायरस की जाँच और अन्य कोविड 19 अनुसंधान तथा विकास गतिविधियों को गति प्रदान करेगा। हाल ही में भारतीय भूचुंबकत्व संस्थान यानी Indian Institute of Geomagnetism IIG ने एक आयामी द्रव सिमुलेशन कोड यानी one dimensional fluid simulation code विकसित किया है। इस शोध कार्य को फिजिक्स ऑफ प्लाज्माज में प्रकाशित करते हुए आईआईजी ने दावा किया कि यह सिमुलेशन कोड पृथ्वी के चुंबकीय मंडल में विद्युत क्षेत्र की संरचना और उसकी बनावट का अध्ययन करने में मदद करेगा। दरअसल पृथ्वी का चुंबकीय मंडल एक ऐसा विशाल क्षेत्र है जहाँ से सीमित संख्या में उपग्रह गुजरते हैं। परिणाम स्वरूप इस क्षेत्र का अवलोकन सीमित और अलग-अलग है। इस विकसित तकनीक से उपग्रह के चारों ओर प्लाज्मा के निर्मित होने के वजहों को अच्छी तरह से समझा जा सकेगा। यह अध्ययन भविष्य में अंतरिक्ष अभियानों की योजना और निरंतर बढ़ती ऊर्जा आवश्यकताओं के मद्देनज़र सटीक और नियंत्रित फ्यूजन प्रयोगशालाओं में भी मददगार साबित होगा। आपको बताते चलें कि पृथ्वी के चारों ओर अंतरिक्ष में मौजूद प्लाज्मा के जमाव का मुख्य स्रोत सूर्य है। सूर्य से उत्सर्जित होने वाला प्लाज्मा सौर पवन यानी सोलर विंड के रूप में पृथ्वी की ओर गति करता है, जिसकी गति 300 से 1500 किलोमीटर प्रति सेकंड। गौरतलब है कि भारतीय भूचुंबकत्व संस्थान यानी आईआईजी भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा स्थापित एक स्वायत्त अनुसंधान संस्थान है, जिसकी स्थापना वर्ष 1971 में की गई। इसका मुख्यालय महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है। आईआईजी का मुख्य कार्य भूचुंबकत्व के क्षेत्र में गुणवत्ता अनुसंधान करना और वैश्विक स्तर पर भारत को एक मानक ज्ञान संसाधन के रूप में स्थापित करना है।
कोरोना महामारी के दौर में गुट निरपेक्ष नॉन अलाइंड मूवमेंट यानी नैम समूह द्वारा नैम संपर्क समूह शिखर सम्मेलन या नैम कॉन्टैक्ट ग्रुप समिट यानी नैम सीजीएस का आयोजन किया गया। अजरबैजान में आयोजित होने वाले इस आभासी सम्मेलन में 30 से अधिक राष्ट्राध्यक्षों और अन्य नेताओं ने भाग लिया। श्री नरेंद्र मोदी 2014 में प्रधानमंत्री बनने के बाद यह पहला अवसर होगा जब वे नैम की किसी बैठक में शामिल होंगे। साल 2012 की बैठक में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री मनमोहन सिंह शामिल हुए थे। आपको बता दें कि नैम की बैठक 2016 और 2018 में भी हुई थी, परंतु उसमें भारत की ओर से उपराष्ट्रपति सम्मिलित हुए थे। इस साल के सम्मेलन की थीम है कोविड 19 के विरुद्ध हम सभी एकजुट हैं, we stand together against COVID 19। गुट निरपेक्षता का अर्थ है कि कमज़ोर और विकासशील देशों को किसी महाशक्ति का पिछलग्गू बनने की ज़रूरत नहीं है। ये देश अपनी स्वतंत्र विदेश नीति अपना सकते हैं। नैम की शुरुआत यूगोस्लाविया के राष्ट्रपति जोसेफ ब्रोज टीटो, भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और मिस्र के गमाल अब्दुल नासिर की दोस्ताना पहल से हुई। इन तीनों देशों द्वारा 1956 में एक सफल बैठक आयोजित की गई, जिसे इंडोनेशिया के राष्ट्रपति सुकर्णो और घाना के प्रधानमंत्री क्वामे एनक्रूमा द्वारा इस बैठक को जोरदार समर्थन दिया गया। बाद में इन्हीं पाँच नेताओं को नैम का संस्थापक माना गया। पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन सन 1961 में बेलग्रेड में किया गया, जिसमें 25 देशों ने हिस्सा लिया। वर्तमान में नैम के 120 सदस्य, 17 पर्यवेक्षक देश तथा 10 पर्यवेक्षक संगठन शामिल हैं। और अब अंत में आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर डालते हैं नज़र, जो आपकी परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। कोविड 19 महामारी चिकित्सा व्यवस्था और अर्थव्यवस्था के साथ आगामी वर्षों में होने वाली वैश्विक खेल प्रतियोगिताओं को भी चुनौती दे रही है। राष्ट्रमंडल युवा खेल भी इसके प्रभाव से अछूता नहीं रहा। आपको बता दें कि साल 2021 में आयोजित होने वाले राष्ट्रमंडल युवा खेल को 2023 तक स्थगित कर दिया गया है। इसके साथ ही टोक्यो ओलंपिक के साथ इसकी तारीखों का टकराव भी इसके स्थगित करने का एक कारण था। आपको बताते चलें कि इसी साल 23 जुलाई से 8 अगस्त के बीच होने वाले टोक्यो ओलंपिक को बीते दिनों कोविड 19 महामारी के मद्देनज़र आगामी एक वर्ष के लिए स्थगित किया गया था।
राष्ट्रमंडल युवा खेल का आयोजन राष्ट्रमंडल खेल महासंघ यानी कॉमनवेल्थ गेम फेडरेशन द्वारा आयोजित किया जाता है। साल 2000 में पहले राष्ट्रमंडल युवा खेल का आयोजन स्कॉटलैंड में किया गया था। राष्ट्रमंडल खेल महासंघ का गठन 1932 में किया गया। गौरतलब है कि राष्ट्रमंडल युवा खेलों के सातवें सत्र का आयोजन एक से सात अगस्त तक ट्रिनिडाड एवं टोबैगो में होना था। महासंघ ने कैरेबियाई राष्ट्र के खेल आयोजकों को यह भरोसा दिलाया है कि 2023 में होने वाले खेलों की मेजबानी के लिए उनकी प्राथमिकता बरकरार रहेगी। नासा के पहले मंगल हेलीकॉप्टर का नाम इंजेन्यूटी रखा गया है। दरअसल नासा ने नेम the rover नाम की एक निबंध प्रतियोगिता का आयोजन किया था। इस प्रतियोगिता में अल्बामा जूनियर हाई स्कूल की वेनिजा रूपानी के निबंध को चयनित किया गया, जिसने नासा के मंगल हेलीकॉप्टर के लिए इंजेन्यूटी नाम सुझाया था। इससे पहले मार्च में मार्स रोवर का नाम परसेवरेंस दिया गया। इस मिशन को जुलाई या अगस्त में लॉन्च किए जाने की योजना है। भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक अशोक माइकल पिंटो को अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आईबीआरडी यानी International Bank for Reconstruction and Development या अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक के लिए प्रतिनिधि के रूप में नामित किया है। सीनेट से मंजूरी मिलने के बाद वह दो वर्षों तक कार्यरत रहेंगे। आपको बता दें कि अमेरिकी विधायिका को कांग्रेस कहा जाता है। इसके दो सदन हैं, उच्च सदन को सीनेट और निम्न सदन को हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कहा जाता है। गौरतलब है कि आईबीआरडी विश्व बैंक समूह की एक ऋण प्रदान करने वाली अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। 1944 में स्थापित इस संस्था का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। यह गरीबी उन्मूलन और विकास कार्यों के लिए मध्यम आय वाले विकासशील देशों को ऋण उपलब्ध कराता है। वर्तमान में आईबीआरडी के कुल एक सौ नवासी सदस्य देश हैं। इसके सदस्य अनिवार्य रूप से आईएमएफ के सदस्य होते हैं। चार मई को अग्निशामकों के बलिदान को सम्मानित करने और पर्यावरण व समुदाय को सुरक्षित करने के लिए जागरूकता उत्पन्न करने के उद्देश्य से अंतर्राष्ट्रीय अग्निशमन दिवस मनाया गया। हाल ही में पेटा इंडिया द्वारा हीरो टू एनिमल्स अवार्ड 2020 से नवीन पटनायक को सम्मानित किया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए।